19 जून को राहुल गांधी के जनम दिन के मौके पर युवा कॉंग्रेस देश और प्रदेश में जन्सेवा के कारिक्रम आयोजित करेगी। प्रदेश में युवा कॉंग्रेस इस दिन गरी मजदूरों को 20 किलो की राशन किट बांटेगी और आईसोलेशन में रहे रहे लोग निगम भंडारी ने वैक्सिन को लेकर भी सरकार की विवस्ता पर सवाल उठाए। निगम भंडारी ने कहा कि करोना से बचने का एक मातर तरीका वैक्सिन लगाना है और ज्यादा से ज्यादा टेस्टिंग करना है। 18-45 साल के बीच के लोगों के लिए स्लोट बुकिंग का जो सिस्टम सरकार ने लागू किया उसे युवाओं को परिशानी हुई है। 10-15 सेकेंड में स्लोट बुक हो जाते हैं। ग्रामनिक्षेत्रों के सभी लोगों के पास एंडरोइड फॉन नहीं होते हैं। इसलिए व उनको एडवांस में उनको बदाई देना चाहता हूँ और इस दिन पूरे देशवर में युवाओं कॉंग्रेस के राष्ट्री अद्यक्ष बीवी श्री निवाद जी और युवाओं कॉंग्रेस के राष्ट्री परवारी कृष्णा अलाववरा जी और हमारे हिमाचल कॉ इनके नेत्रितों में इनके आदेशा अनुसार और राजीव शुकला जी मुख्यता और PCC अदेश कुल्दीव राठोर जी के इन सबके आदेशा अनुसार हिमाचल युवा कॉंग्रेस पूरे परदेश बर में विदानसवा स्तर पर राशन किट मुहिया करवाएगी साथी साथ जो लोग जिनको लगता है कि उनमें करोना के सिम्टम से जो लोग आइसुलेट हुए हैं उनको आइसुलेशन किट मुहिया करवाएगी और साथी साथ कुछ जिलों में जिस तरीके से बलड की कमी परदेश में मरीज़ों को हो रही है तो युवा कॉंग्रेस मजदूरों को मुहिया करवाएंगे और आगे भी इस कारे को इसके बाद भी इससे पहले भी हम लगातार जो असाहे लोग हैं और जो गरीब मजदूर हैं इस कोविड काल के कोविड काल में उनको जो नुकसान हुआ है जो उनकी नौक्रिया चिनी है जो काम नहीं कर पा रह हैं जो उनको रोजगार नहीं मिल रहा हैं उनको लगातार युवा से पहले भी राशन किट मोहिया करवाते रहे है और आगे भी जिस भी तरीके की उनको समस्या होगी उनको सुल जाने का करई युवा कंगरस आगे भी करते रहेए